ram mandir से जुड़ी आज की पांच सबसे अहम तस्वीरें अब आपको दिखाते हैं। प्राण प्रतिष्ठा को लेकर अयोध्या धाम पूरी तरह से तैयार हो गया है। सुरक्षा के कड़े इंतजाम देखने को मिल रहे हैं। ram mandir को फूलों से सजाया गया है और आप देखिए ये पांच तस्वीरें, मंदिर के बाहर की तस्वीर आप देख रहे हैं, हनुमान गढ़ी मंदिर की तस्वीर आप देखिए और फूलों से सजावट अनोखी की गई है। लता मंगेशकर चौक को सजाया गया है, तो साथ ही साथ सुरक्षा के चाक चौबंद प्रबंध किए गए हैं। रामलला के संपूर्ण दर्शन संभव है। आंखों पर अभी भी पट्टी बंधी हुई है। तो देखिए रामनगरी को भव्य रूप से सजाया गया है। मंदिर की बात करें तो फूलों से खास सजावट की गई है। गेंदे के फूलों की ये सजावट है और कई सौ क्विंटल बताया जाता है यहाँ पर फूल पहुंचे हैं, क्योंकि पूरे मंदिर को 22 तारीख के लिए सजाया जा रहा है। और मंदिर में देश भर से, दुनिया भर से श्रद्धालु अभी से पहुंच रहे हैं। बड़ी संख्या में श्रद्धालु अयोध्या पहुंचे हैं। कोई दौड़ लगाकर पहुंच रहा है, कोई पद यात्रा कर कर पहुंच रहा है। इस वक्त अयोध्या धाम में पहुंचने की मानो श्रद्धालुओं में होड़ सी लगी है। तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं, अलग अलग तस्वीरें हैं अयोध्या धाम के अलग अलग समय की अनोखी ये तस्वीरें। पहली तस्वीर में देखिए एक तरह से लेजर शो होता नजर आ रहा है मंदिर के बाहर। दूसरी तस्वीर में आप मंदिर का एक नजारा देख पा रहे हैं। तीसरी तस्वीर में मंदिर को आप कुछ नजदीक से देख पाएंगे, जहां पर जगह जगह पर सजावट की गई है। चौथी तस्वीर में हल्की धुंध के बीच धुंधला धुंधला मंदिर दिख रहा है। तस्वीर पांचवी में भी आप देख रहे हैं, जिसमें मंदिर का बाहर का अलौकिक दृश्य है। तस्वीर छठी में मंदिर की सजावट दिखाई गई है। सातवीं तस्वीर में आप देखिए एक विस्तृत रूप मंदिर की सजावट का दिखाया गया है कि किस तरह से हर कहीं फूलों से सजावट की गई है। आठवीं तस्वीर आप देखिए बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। देश के अलग अलग हिस्सों से अलग अलग रूप में अलग अलग तरीके से श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। हर कोई अपनी श्रद्धा को एक अनोखे अंदाज में व्यक्त करता, प्रकट करता नजर आ रहा है। यहाँ आपको बता दें कि देश के अलग अलग जगहों से, यहाँ तक कि नेपाल तक से भगवान राम के लिए भेंटें आई हैं, क्योंकि सीता माता नेपाल की रहने वाली थी और नेपाली सीता माता को अपनी बेटी मानते हैं और उनके ससुराल में जब उनका घर बन रहा है तो इस मौके पर नेपाल से बहुत सारा सामान उनके लिए भेजा भी गया है। अयोध्या पूरी तरह तैयार, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह का आज ये पांचवां दिन। अयोध्या धाम पूरी तरह से सज चुका है। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा को सिर्फ देखिए अभी दो दिन बाकी हैं और इस लिहाज से अवध को फूलों से सजाया गया है। सजावट अनोखी है, निराली है। आप देखिए कि किस तरह से रामलला के लिए यहाँ पर सजावट की गई है। 22 जनवरी को श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होगा। रामलला की मूर्ति को फूलों से सजाया गया है और शाम को पूजा होगी, आरती होगी। 23 जनवरी को श्री राम के दर्शन संभव होंगे, श्रद्धालुओं के लिए आसान होगा दर्शन करना। प्राण प्रतिष्ठा अनुष्ठान का ये आज पांचवां दिन है। मूर्ति को देखिए अलग अलग चीजों से आज नहलाया गया है, कलश से नहलाया गया है। अलग अलग कलश जो देश भर के अलग अलग नदियों से, अलग अलग राज्यों से आए थे, इनसे आज रामलला को नहलाया गया है, स्नान करवाया गया है। रामलला की मूर्ति फूलों के साथ सजा दी गई है। पूरे मंदिर को फूलों से सजा दिया गया है। तस्वीरें आप देखिए कि किस तरह से मंदिर मानो फूलों से ढक गया है। पूरा मंदिर फूलों से ढका हुआ है। बड़ी संख्या में श्रद्धालु इस वक्त अयोध्या धाम में पहुंच रहे हैं। अयोध्या पूरी तरह से सज चुकी है, संवर चुकी है। अगर हम सुरक्षा की दृष्टि से बात करें तो बड़ी संख्या में यहाँ पर पुलिस बल भी तैनात है। यहाँ आपको ये बता दें कि अयोध्या में चप्पे चप्पे पर नजर रखी जा रही है। सीसीटीवी के माध्यम से, ड्रोन के माध्यम से ये नजर रखी जा रही है। बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी यहाँ तैनात हैं। चप्पे चप्पे पर यह ख्याल रखा जा रहा है कानून व्यवस्था बनी रहे, क्योंकि ये वो वक्त है जब देश भर से श्रद्धालु अयोध्या पहुंच रहे हैं दर्शन करने के लिए। रामलला के आगमन को लेकर खुशी है और इसी खुशी का अलग-अलग तरीके से श्रद्धालु बखान भी करते नजर आ रहे हैं। देश भर के अलग-अलग राज्यों से श्रद्धालुओं ने पहुंचना शुरू कर दिया है। अयोध्या धाम में श्रद्धालुओं की श्रद्धा देखते ही बन रही है, क्योंकि देखा ही जा रहा है कि देश के अलग-अलग राज्यों से अनोखे अंदाज में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। अयोध्या को जगमग देखा के और ऐसा मानो कि प्रभु से मिलने के लिए अवधपुरी से नए कलेवर और नए जेवर धारण किए हुए ये तस्वीरें आ रही हैं। रात को अयोध्या जगमग है तो दिन में फूलों से सजी है रामनगरी। ram mandir हर किसी को अपनी ओर मानो खींच रहा है। अयोध्या पूरी तरह से आस्था के रंग में सरोबार नजर आ रही है। तो अयोध्या से अलौकिक दृश्य सामने आ रखे हैं। मंदिर को दिन में जहां फूलों से सजाया गया है, तो वहीं अगर हम रात की बात करें तो मंदिर को सजाया गया है लाइटों से और मंदिर की ये रौनक हर किसी को अपनी तरफ खींच रखी है। ram mandir में एक तरफ आयोजन की है तैयारियां, तो दूसरी तरफ आपको बता दें कि ram mandir को भव्य रूप दिया गया है, क्योंकि देश और दुनिया से लाखों श्रद्धालु ram mandir में पहुंच रहे हैं। तो चलिए अब आपको कुछ और जानकारी ram mandir के अनुष्ठान को लेकर, अयोध्या को लेकर दिए देते हैं। शंकराधिवास मूर्ति को चीनी के साथ आज के बड़े पूजन आपको बता दें। उसके बाद फलाधिवास रामलला को फल के साथ रखा गया। उसके बाद आपको बता देते हैं पुष्पाधिवास रामलला की मूर्ति को फूलों के साथ फिर रखा गया। शाम को पूजा और आरती का कार्यक्रम रखा गया है। विशेष ये कार्यक्रम रखेगा क्योंकि प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम चल रहा है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा अनुष्ठान का ये पांचवां दिन है। आज से अस्थायी गर्भगृह में रामलला के दर्शन नहीं हो पाएंगे, क्योंकि देखिए अब अनुष्ठान किया जा रहा है विधि विधान से। 22 जनवरी को होने वाले कार्यक्रम के बाद श्री राम के दर्शन 23 जनवरी से संभव होंगे।